नमस्कार प्यारे साथियों, मैं आपका साथी मनदीप कुमार एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है MD2 READER PUBLICATION। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करेंगे HSSC ग्रुप डी भर्ती को लेकर, HARYANAGROUPD भर्ती को लेकर। देखिए साथियों, आप सभी जानते हैं HSSC और HARYANAGROUPD की भर्ती पूरी हो चुकी है। उसके जो वेटिंग वाले कैंडिडेट हैं उनकी भी लगभग उनतीस सौ उनचास कैंडिडेट की ज्वाइनिंग के आदेश आ चुके हैं, उनकी वेटिंग क्लियर हो चुकी है। लेकिन जो पंद्रह सौ इक्यावन कैंडिडेट बचते सेकंड लिस्ट वाले, वो काफ़ी समय से इंतज़ार कर रहे थे, तो उन सभी के लिए भी गुड न्यूज़ आई है। दूसरा, जो उनतीस सौ उनचास कैंडिडेट थे जिनका वेटिंग क्लियर करने के लिए नाम लिस्ट में आ गया था, उनके लिए भी बहुत ज़रूरी और अहम नोटिस इस वीडियो में लेकर आया हूं। तो अगर आपका वेटिंग लिस्ट में नाम है तब भी देखिए, और जो वेटिंग दूसरी वेटिंग लिस्ट का इंतज़ार कर रहे हैं वो भी देखिए, सभी के लिए बहुत बड़ी न्यूज़ है। दोस्तों, उससे पहले रिक्वेस्ट करूंगा जो भाई चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि हम अपने इस चैनल पर हर रोज़ आपके लिए जॉब और जॉब से जुड़ी इंपॉर्टेंट और अहम जानकारी लेकर आते रहते हैं। तो अब से कुछ देर पहले चीफ सेक्रेटरी HARYANA सरकार ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर लेटर और नोटिस जारी किया है। डेट बाउंड है, इमीडिएट है, मोस्ट अर्जेंट ये नोटिस है। Government of HARYANA general administrative department किसको भेजा है? To all the administrative secretary to government of HARYANA, all the heads of department of HARYANA, all the managing director, head of boards, corporation of HARYANA government, all the divisional commissioner in HARYANA, all the deputy commissioner and sub divisional commissioner in HARYANA, all the registrar of university in HARYANA. Subject है last opportunity to group D candidate recommended by HSSC from the waiting list. तो फ्रेंड्स, इसमें जो भी कैंडिडेट उनतीस सौ उनचास वाले लिस्ट में थे उनको ज्वाइनिंग करने का अंतिम और लास्ट मौका दिया जा रहा है। चौबीस छः दो हज़ार बीस को आपकी ये रिकमेंडेशन लिस्ट जारी की गई थी, ठीक है। It has come to notice that some of the newly recommended candidate of waiting list have not joined or did not report to duty. As per instruction of government dated 13th of September 2019, a candidate has to join within 30 days except in case of bona fide reasons, resignation from previous department or, or organization. Taking a lenient view, government has decided that one chance, one more chance given to the candidate. तो दोस्तों, आज से पंद्रह दिन के अंदर अंदर ये कैंडिडेट अगर ज्वाइन नहीं करते हैं जो रिकमेंडेशन लिस्ट में जिनका नाम था, उन सभी को इस लिस्ट से निरस्त कर दिया जाएगा, उनकी उम्मीदवारी को निरस्त कर दिया जाएगा और ये सीट वैकेंट मान ली जाएगी और इन सीटों पर फिर जो सेकंड वेटिंग लिस्ट आनी है उनको मौका मिलेगा। तो 25 अगस्त 2020 को सभी डिपार्टमेंट को फ्रेश डाटा भेजना है कि कितने कैंडिडेट ने ज्वाइन किया है, कितनों ने नहीं किया है न्यू रिकमेंडेशन लिस्ट में से, और ग्रुप डी वाली अभी अठारह हज़ार दो सौ अठारह में से कितनी पोस्ट कैटेगरी वाइज आप सभी डिपार्टमेंट के पास वैकेंट है, ये डाटा सभी डिपार्टमेंट को भेजना है। तो फ्रेंड्स जिनका नाम था उनके लिए तो ज़रूरी अपडेट ये है कि आप जल्द से जल्द ज्वाइन कर लें, और जिनका नाम नहीं आया तो उनके लिए अच्छी खबर ये है कि भी जो ज्वाइन नहीं करेगा सीट वैकेंट होगी वो आपको मिल जाएंगी, क्योंकि आपकी वेटिंग लिस्ट का टाइम दोबारा से फिर एक्सटेंड किया गया है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, धन्यवाद।